राज्य की इच्छाओं की जो अभिपूर्ति है या राज्य की जो इच्छाएँ होती हैं, उनको जो मूर्त रूप है वो सरकार के द्वारा प्रदान किया जाता है। सरकार एक तरह से राज्य की इच्छा की अभिव्यक्ति करती है। राजनीति विज्ञान में हम पढ़ते हैं, यहाँ सरकार का मतलब ये है कि सरकार तीन अंगों से मिलकर बनती है। पिछले अध्याय में आपसे चर्चा की भी थी, एक व्यवस्थापिका, एक कार्यपालिका और एक न्यायपालिका। व्यवस्थापिका जो है, जिसे जैसे हम भारत में संसद कहते हैं, ब्रिटेन में भी संसद है, अमेरिका में जैसे उसका कांग्रेस है, जापान में जैसे डाइट कहते हैं, चीन में जैसे राष्ट्रीय जनवादी कांग्रेस कहते हैं अलग अलग नाम है। हर राष्ट्र ने अपने संविधान में व्यवस्थापिका को अलग अलग नाम से पुकारा है। तो एक होगी व्यवस्थापिका और दूसरी होगी कार्यपालिका। कार्यपालिका में मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, ये सब चीज़ें आती हैं। अलग अलग देश अलग अलग व्यवस्थाएँ तो अलग अलग सिस्टम रहता है। और न्यायपालिका, हम सब जानते ही हैं न्यायपालिका, जैसे भारत में सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय और जो अन्य न्यायालय हैं। तो व्यवस्थापिका का मूल काम है कानून बनाना, यानी कानून बनाने का जो काम है, कानूनों का निर्माण करने का काम है, या कानून में संशोधन करना है, नया कानून बनाना है, तो ये कानून निर्माण का कार्य व्यवस्थापिका करती है। और उन कानूनों को फिर लागू करने का जो काम है वो है कार्यपालिका। यदि कोई उन कानूनों की पालना नहीं करता है तो उन पर उन, उसके संबंध में दंड देने का जो अधिकार है वो कार्य है बेसिकली न्यायपालिका का। तो कानून बनाना, लागू करना और पालना नहीं होने पर दंड देना, यानी एक तरह से पालना करवाना ही हो गया वो भी एक चीज़। तो ये व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इन तीन अंगों से मिलकर सरकार का निर्माण होता है। यानी सरकार अपने इन तीन अंगों के माध्यम से उसका कार्य होता है। सबसे पहले हम लेते हैं व्यवस्थापिका। व्यवस्थापिका का क्या अर्थ है, उसके क्या कार्य हैं, उसकी क्या शक्तियाँ हैं, और पिछले कुछ दशकों से काफ़ी समय से ये बात की जा रही है कि वास्तव में व्यवस्थापिका की जो शक्तियाँ हैं उनका पतन हुआ है और कार्यपालिका की शक्तियों में अभिवृद्धि हुई है, तो वो कौन से कारण हैं उन पर भी हमारी चर्चा रहेगी। व्यवस्थापिका बेसिकली क्या है? व्यवस्थापिका एक ऐसी सभा होती है, एक ऐसी संस्था होती है जो कानूनों का निर्माण करती है। इसमें जनता के चुने हुए प्रतिनिधि अधिकतम होते हैं। ब्रिटेन में जैसे लॉर्ड सभा है, कहीं जैसे भारत में लोकसभा राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनयन भी होता है। तो ये इसके अलावा पर बेसिकली इसमें मूल रूप से मतलब इसमें जनता के चुने हुए प्रतिनिधि ही भाग लेते हैं, तो वो जनता की इच्छाओं के अनुरूप ही वहाँ कानूनों का निर्माण करते हैं। तो एक ऐसी संस्था, एक ऐसी सभा जो कानून बनाने का कार्य करती है, जो कानूनों के निर्माण का काम करती है, वो व्यवस्थापिका कहलाती है। और अंग्रेजी में इसे लेजिस्लेचर कहा जाता है।
और एक इसका व्यवस्थापिका का कॉमन नाम संसद भी है। संसद इसलिए नहीं कि भारत में है, क्योंकि हमने पढ़ा है, अपनी चर्चा रही भी है कि जो व्यवस्थापिका है, सबसे पहले इसका जन्म है वो ब्रिटेन में संसद के रूप में हुआ। तो इसीलिए ब्रिटेन की जो संसद है उसको संसदों की जननी यानी संसदों की माँ भी कहा जाता है। तो ब्रिटिश जो संसद है वो संसदों की जननी है। तो व्यवस्थापिका एक तरह से देखा जाए तो विश्व में सबसे पहले संसद के रूप में ब्रिटेन में ही अस्तित्व में आई थी। तो इसलिए इसको संसद कह दें तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कांग्रेस की बात हम करें तो कांग्रेस में फिर कंफ्यूजन हो जाएगा कि हम अमेरिका के व्यवस्थापिका की बात कर रहे हैं या किसी राजनीतिक दल की बात कर रहे हैं या डाइट की बात करें तो वो एक अलग चीज़ हो जाती है। राष्ट्रीय जनवादी कांग्रेस चीन की बात करें तो वो अलग है, नेसेट की बात करें, शोरा की बात करें तो वो वो नाम है, वो कॉमन नहीं है व्यवस्थापिका को लेकर। यानी व्यवस्थापिका की पहचान वो नहीं बनाते हैं। व्यवस्थापिका की जो पहचान है वो संसद बनाता है। संसद शब्द का मतलब व्यवस्थापिका है, व्यवस्थापिका का मतलब संसद। एक तरह से पर्यायवाची शब्द है, क्योंकि ब्रिटेन में ही सबसे पहले संसद के रूप में व्यवस्थापिका अस्तित्व में आई थी। तो संसद का अंग्रेजी रूपांतरण है पार्लियामेंट, और ये इसके लिए अलग अलग विचार मत हैं प्रचलित कि ये जो शब्द है इसकी उत्पत्ति पार्लर शब्द से हुई है, और जिसका मतलब बातचीत करना होता है। और कई विद्वान कहते हैं कि पार्लियामेंटम से पार्लियामेंट निकला। पार्लियामेंटम का मतलब एक वो शब्द है कि ये प्राचीन काल में जो बौद्ध भिक्षु होते थे वो राजा के पास जाते थे मेहमान के रूप में, और बाद में शाम को भोजन के बाद जो बैठकर बातचीत करते थे, यानी भोजन के बाद की जाने वाली बातचीत, उसको वो पार्लियामेंटम के रूप में देखते हैं। तो कहते हैं कि ये पार्लर शब्द से या पार्लियामेंटम शब्द से, बेसिकली पार्लर शब्द पे ज़्यादा विद्वान एकमत हैं कि पार्लर शब्द से पार्लियामेंट की उत्पत्ति हुई है। तो पार्लियामेंट में भी यही होता है, संसद में भी यही होता है, व्यवस्थापिका में यही होता है कि वहाँ बैठते हैं लोग, आपस में बातचीत करते हैं, चर्चा करते हैं, और फिर उस चर्चा से कानूनों का निर्माण होता है। तो जैसे संसद में जनता के चुने प्रतिनिधि जाते हैं, बैठते हैं, संसद का सत्र आहूत होता है, उसमें चर्चाएं होती हैं, उसके बाद में कानून निकल कर आता है वहाँ से। तो एक तरह से व्यवस्थापिका एक ऐसी संस्था हो गई, एक ऐसी सभा हो गई लोगों की, जहाँ कानूनों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद में व्यवस्थापिका के क्या कार्य हैं, उसकी क्या शक्तियाँ हैं, उसका जो अध्ययन है हम वो अगले भाग में करेंगे।